आज हम बात करने वाले हैं, J-Main और J-Advanced exams में क्या difference रहेगा, आपको अपनी preparation किस तरह से set करनी है, according to your aim, ताकि हम दोनों exams में, या अगर आपको किसी एक exam में ही, अगर आपको करना है fight, तो किस तरह से पनी preparation को shape करें, तीन points में हम बात करेंगे, material, study material में क्या differences रहेंगे, preparation के और exam में, या जब last time आप preparation कर रहे हो, exam pattern में, उन चीजों में क्या difference रहेगा, अच्छे से आज हम इस वीडियो में बात करेंगे, सबसे पहले हम बात करते है, material की, तो guys, ये चीज़ आप समझेगी, J-Main और J-Advanced में, 90% study material, same ही रहता है, 90% से लिए बात से रहता है, J-Main मे जैसे कि आपके NCRT में को chapters है, जैसे statistics हो गया, आपका mathematical reasoning हो गया, आपका chemistry में environmental chemistry हो गया, chemistry everyday life अगेरा हो गया, ये जो 3-4 chapters है, SME conductors, ये आपके J-Main में extra आते हैं, हाला कि इनको cover करना कोई difficult काम नहीं है, आप यदि NCRT को अच्छे से cover करते हैं, इनके अंदर जो भी आपको information दी दे हैं, इसको प्रक्तिस करते हैं, इनके अंदर फेस्टमें इन इस तॉपिक्स इन J-Main, अपर्रों व्ड़ों ये एक डिफरेंस है नों के study material में, अभ यहाँ पे मेरी जो सजेशन रहेगी हो ये रहेगी कि गाईस, अगर आप स्पेशली क्लास 11-12 में अभी हो मंदब आपके पास अभी 1-2, 1.5 साल बचा है J-E की preparation में, मतलब preparation point of view से अगर हम बात करें, तो आपको अपना ध्यान देना चाहिए J-E advanced पर, क्यों? क्योंकि J-E advanced से एक ज्यादा difficult exam है, उसकी preparation अगर आप करेंगे, आप अगर J-E advanced level के questions अभी से practice करेंगे, अपनी coaching sheet में, आप जहा अपनी आप हो जाएगी, तो ये आप करें प्लीज की J-E advanced को aim करें, जादा तर बच्चे जो बहुत अच्छी ranks राते हैं, including myself, हमने J-E mean पर focus नहीं कियाता है, हमारा focus J-E advanced पर रहता है, क्योंकि main exam वही होता है, IIT में admission आपको उसी से मिलने वाला है, और in the end, toppers के लिए वही 10,000 बच्चे जाने वाले, ठीक है न, तो अब हर बच्चा जाएगा नहीं, इस वीडियो को देखने वाले ही बच्चे शाहे 10,000 से जादा होंगे, तो आप में से हर एक बच्चा IIT नहीं जाने वाला है, ये एक fact वाली बात है, ठीक है, इसको लिए के बुरा नहीं मानने है कि मैं करना आप IIT नहीं जाओगे, आप सब जा सकते हो, लेकिन नंबर जेया, 10,000 बच्चे से जादा तर बच्चे नहीं जाएंगे, तो आप वो बच्चे किसी ना किसी और गवर्मेंट कोलेज में जाएंगे, किसी और प्राइवेट कोलेज में एडमिशन लेंगे, अब वहाँ पे J-I main की rank आपकी Parents करती है, तो वहाँ पे अगर आपlord J-I main की performance नहीं है, तो आपने advance में बहुत अच्छी राइंगे, वहींगे, उपने advance में यहीं 20,000 rank Lend से आ गई, यह बहुत अच्छी rank होती है, यह बहुत अच्छी rank है, यह बहुत अच्छी rank है, जैन आपको ठीक है अगर ऐसा senior बन गया then you will not be in a very favorable position because IIT तो मिलने से रही जो exam अच्छा हुआ वो काम करन रहा नहीं और यह rank शायद इतनी अच्छी है नहीं from a college point of view लेकिन अगर ऐसा हो जाता है कि आपकी advance के अंदर आपकी let's say कि advance में तुमारी rank इतनी अच्छी नहीं आई कि पचास अच्छी नहीं आगे this is not a good rank in J.E. advance क्योंकि एक लाग बच्छों में से पचास अच्छी नहीं है लेकिन J.E. main के अंदर तुमारे 2,000 या 10,000 rank अगी this is now a good condition because बले ही हमें IIT नहीं मिली हम अभी भी एक अच्छे decent college में जाएंगे decent नहीं बहुत अच्छे college में पहुँच जाओगे top NIT easily मिल जाएगी तनी rank पे right so I hope you understood my point that you have to keep your preparation up to J.E. advance level लेकिन J.E. main के जो questions होते है J.E. main के P.I.Q.s हो गए उनको आपको ignore नहीं करना है तो अभी तक मैंने material की बात कर ली है preparation की बात कर ली है अब करते है exam की कि exam में क्या difference होते है और final exam में जब तयारी होते है जब last year कोच देन होते है तब आपको क्या differences रखने है तो guys exam में J.E. main में negative marking relatively कम है J.E. advance की comparison में पहली बात तो यह दूसरी बात यह की J.E. main के अंदर आपका question केवल एकी type का आते है single choice अब हलां की numerical type भी डाल दे लेकिन तो भी एक simple overall question paper pattern रहता है J.E. advance में रिके multiple choice भी आता है ज़्यादा negative marking आती है match the column आता है integer type आता है paragraph type आता है बहुत साहे तरह के questions रहते है तो J.E. advance relatively एक tougher exam हो जाता है because of the sheer difference in the test taking pattern ठीक है तो आपको इसके लिए भी prepared रहना है आपको try करना है कि आप J.E. main और J.E. advance दोनों के questions paper क्या करो एक्सा नहीं करना है कि केवल J.E. main, J.E. main के questions कर रहे हो क्योंकि उससे आपका advanced level का तयारी नहीं होगा उससे आप miss out कर दोगे paragraph type की practice पे आप miss out कर देंगे multiple choice questions के अंदर कैसे आपको attempt करना ते सारी चीज़े आप miss out कर देंगे so please practice both kind of paper ऐसा भी नहीं करना है कि केवल J.E. advance, J.E. advance, J.E. advance करना है क्यों क्योंकि वरना ये वाला समीर आपके साथ नहीं हो जाए ठीक है वो एक गंदा समीर हो जाएगा तो आप main के single choice वाले question भी practice करेंगे mock test जब आपकी coaching में कराया जाते हैं तब अब बात करें last time preparation में last time preparation के अंदर guys में strong recommendation सभी को दूँगा future में याद रखना ये कि जब आपका exam pass में आएगा अगर आप J.E. main आपका pass में आ रहा है तो बले ही आप कितने भी smart हो NCRT को बहुत अच्छे से पकड़ना क्यों क्यों क्योंकि J.E. main के अंदर बहुत सारे questions तुम कैसे बते हो कि आजकल 50-60% paper NCRT based बनने लग गया है especially chemistry तो almost फुरा ही वहीं से आ रहा है तो आप अगर NCRT को ignore करोगे तो देखो difficulty आएगी J.E. advance साला की इतना जादा NCRT based नहीं है वहाँ में मैं recommend करूँगा कि आप tough questions ही करें coaching के questions जो हो गए थोड़ी अच्छी books के questions अगेरा हो गए previous year IIT J.E. advance के questions हो गए जो मेरा खुद का एक platform है ठीक है तो आप description में जाहिएंगी आपको account boost नाम करके app और website का link मिलेगा जहां पे आप J.E. की पूरी तयारी कर सकते हो मुझ से और मेरे team से ठीक है तो यहां पे मैं आपको guidance दे रहा हूँ आप लोगो बहुत सारा चीजे में आपको बता रहा हूँ फ्री में आप सभी के benefit के लिए लेकिन अगर आप इसे पढ़ना भी चाते हैं कि चलिए वहिया से हम पढ़ते भी हैं कि इनको और क्या-क्या आता है इनकी physics chemistry maths की यान भी हम लेते हैं तो आप यहां पर जा सकते हो आपको DPPs, Test Series, बोथ J.E.Main and J.E.Advanced point of view से मिल जाएंगे आपका कोई साभी target year हो आपके लिए courses हमारे पास रहेंगे तो एक बाद check ज़रूर कर लेना आपको बहुत अच्छा लगेगा description में दे रखा है अब मैं summarize करता हूँ इंदर मैंने क्या बोला सबसे पहले मैं आपको यह बोला material आपका almost same रहेगा coaching का लेकिन J.E.Main के अंदर NCRT की importance थोड़ी सी बढ़ जाती है तो आप please उसको solve करे है ना बात करे preparation की तो आपको preparation अपनी J.E.Advanced level तक रखनी है advanced level तक हम पहुचा देंगे तो पहले से ही अब रखेंगे अपनी तयारी ठीक है लास्ट मैंने यह बोला कि जब exam pass में आए तब J.E.Main के लिए आप mains में थोड़ा सा NCRT जादा आता है तो थोड़ा सा आप NCRT का practice बढ़ा सकते हैं और जब आपका J.E.Advanced पास है तब आप ट्राय करें कि थोड़े टफर questions हम solve करें यह एक थोड़ा difficult topic है गाइस लेकर आपको ध्यान रखना है कि दोनों की preparation आपको balance में रखनी है और अगर आपको ऐसा लग रहा है यार कि मुझसे let's say advance नहीं हो रहा है या मझे struggle हो रहा है तो आप J.E.Advanced की preparation ड्रॉप करके मेंस पे आ जाओ क्यों क्यों क्योंकि ऐसा नहीं हो कि IIT के चक्कर में हमारी NIT और local colleges भी छूट जाए राइट IIT आपको तब preparation करने है जब आपको conference हो यार कि मेंस तो में निकाल ही होगा तब आप advance की तयारी करो तो थोड़ा benefit भी है अगर आपको लग रहा है कि नहीं यार मेरा शायद नहीं होगा तो आप एक बार के लिए मेंस को पकड़ सकते हो It is not bad at all, कोई शरू की बात नहीं है guys सबका आपना एक level होता है, सबकी अपनी अपनी circumstance होती है तो आपका जो level है उसको embrace करें और अगर आपको लग रहा है कि I cannot do J.E.E. advance due to any reason और ऐसा नहीं कि जब रस्ती बोल जा कि 11 की स्टार्टिव में ही बोल जा कि मैं नहीं कर सकता लेट से 6 महीने बचे एक्जाम में और आपको लग रहा है यार कि मेरे अभी भी मॉक टेस पे 30-40 नंबर ही आ रहे है 300 में से J.E.Main में तो यानि कि शायद आपको advance की छोड़ के अब mains का पढ़ना चाहिए ठीक है तो ये चीज़ आप करें ये बहुत पच्चों के साथ में देखा है गाईस कि advance advance के चक्कर में mains भी जाता है advance भी जाता है तो ये गलती ना करें one of the most common mistakes which aspirants do तो आपनी preparation को आप पूरी तर से streamline रखें दोनों में division समझें कि advance में ये difference है mains में ये difference है mains के रिष्टर की तयारी करनी है advance के रिष्टर की तयारी करनी है intelligent बच्चे advance पर जादा ध्यान दे जिनके अच्छे नंबर आ रहे है टेस्ट हो गेरा में आप advance का तयारी करें mains अपने आप हो जाएगा बस last time में NCRTF revise कर लीजेगा और जो बच्चे ऐसे हैं यार की हमें नहीं हो रहा है इतना हमसे नहीं हो रहा है कोशिश करने के बाद भी नहीं हो रहे है तो आप ट्राय कर सकते हैं कि हम शायद अब J-E mean की ही त्यारी करेंगे I hope you like this video पसंद आए तो like करिएगा सब्सक्राइब करेगा चैनल को में इस तर की बहुत सारी academic-related video J-related video डालता रहता हूँ और AcadBoost app देखेगा description में जाके वहाँ पे आपको अपने target year के लिए courses मिल जाएंगे जिनको गर आप पढ़ेंगे आप अपनी dream IIT अपनी dream NIT में definitely पहुँच सकते हैं thank you